जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम लोग Trident लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि आज इसके शेयर प्राइस में जो भयानक गिरावट आई है उस गिरावट के पीछे का कारण क्या है, क्या इसका शेयर प्राइस और ज़्यादा डाउन जा सकता है तथा अगर और डाउन जाता है तो कहाँ तक डाउन जा सकता है। इसके अलावा क्या इसका शेयर प्राइस गिर रहा है तो हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है इसमें और ज़्यादा शेयर बाई करने की या नहीं, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करेंगे और भी बहुत कुछ जानने और सीखने को मिलेगा आपको हमारे आज की इस वीडियो में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए Trident लिमिटेड हम लोग जानते हैं कि एक टेक्सटाइल ग्रुप की एक शानदार कंपनी है। इसका मार्केट कैप है बहत्तर हज़ार बत्तीस हज़ार करोड़। और देखिए शेयर प्राइस की बात करें तो आज इकसठ रुपये पर इसकी क्लोजिंग हुई है, जबकि कल जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि शुक्रवार के दिन जो इसका शेयर प्राइस था चौंसठ रुपये चालीस पैसा था और चौंसठ रुपये चालीस पैसा से टूट कर इसका शेयर प्राइस आज इकसठ रुपया हो गया है। क्या भयानक गिरावट हुआ है। देखिए इसके पीछे क्या कारण है इसके शेयर के नीचे जाने का, उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले समझते हैं इसका सपोर्ट लेवल क्या रहेगा। अगर इसका शेयर प्राइस और ज़्यादा डाउन जाता है तब यह उनसठ रुपये अस्सी पैसा तक आ सकता है प्रॉफिट बुकिंग करने, और इस शेयर में प्रॉफिट बुकिंग हो रही है तभी इसका शेयर प्राइस डाउन जा रहा है। लेकिन अब मेन रीजन की बात करते हैं कि आखिर किस कारण से ऐसा हुआ कि Trident का शेयर एक ही दिन में साढ़े तीन रुपये टूट गया। सबसे मेन कारण समझिए, पहला है निफ्टी खुद ही लुढ़क रहा है। आपको याद होगा निफ्टी ने क्या शानदार छलांग लगाया था, अठारह हज़ार दो सौ की ऊंचाई को छूने के बाद जो आ, उसके बाद जो टूटना शुरू हुआ है तो आज इसका क्लोजिंग सत्रह हज़ार एक सौ पर हुआ है, लगभग एक हज़ार पॉइंट एक सप्ताह के अंदर टूट चुका है। इसका निफ्टी के पीछे नीचे जाने का जो मेन कारण ये है कि बजट आने वाला है और जब भी कोई बजट पेश होता है तो उस समय आ, मार्केट डाउन जाता है। अगली जो न्यूज़ है वो है कि सेबी ने इसको A S M one category से उठाकर डायरेक्ट ए एस एम फोर में डाल दिया है। इससे कहीं ना कहीं मार्केट में एक नेगेटिव इम्पैक्ट फैला है। और जो सबसे मेन रीजन है वो है कि गवर्नमेंट ने इस पर दस परसेंट इम्पोर्ट ड्यूटी बढ़ा दिया है। देखिए निफ्टी नीचे जा रहा है, ये तो कभी ना कभी ऊपर आएगा, ये तो फिक्स है। ए एस एम कैटेगरी में सेबी ने इसको डाल दिया है तो इससे भी बाहर आ जाएगा, यह भी फिक्स है। लेकिन गवर्नमेंट जो इस पर दस परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी है, ये समझ में नहीं आता है कि ऑलरेडी महंगाई जब देश में इतनी बढ़ रही है, हर एक चीज़ का दाम बढ़ रहा है, फिर भी मोदी सरकार जहाँ तहाँ से पैसों निकालने की जुगत में लगी हुई है, हर एक चीज़ के मैंने दाम बढ़ाकर सोचती है कि अपना खजाना भर लें, ये गलत है। खैर इसमें ऐसा नहीं है कि सब चीज़ नेगेटिव बात है, कुछ अच्छी बात भी है। देखिए इस साइड मैं आपके लिए सिर्फ अच्छी बातें लिखा हूँ, उस पर बात करते हैं। देखिए सबसे जो पहला गुड न्यूज़ है वो है कि इसमें बीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है। ये इन्वेस्टमेंट करेगा कौन? इन्वेस्टर, बड़े बड़े इन्वेस्टर और अलग अलग इंस्टीट्यूशन। इसमें टेक्सटाइल सेक्टर में ऐसा नहीं है कि बीस हज़ार करोड़ का ये इन्वेस्टमेंट सिर्फ Trident शेयर में होने जाए, ऐसा नहीं है, पूरे टेक्सटाइल सेक्टर में बीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इससे टेक्सटाइल सेक्टर को बल मिलेगा और ये Trident के लिए भी एक अच्छी खबर है। अगली है, अगला खबर है कि 10 फरवरी को जो सेबी ने Trident शेयर को S M one four list में डाल दिया है, उससे Trident शेयर बाहर आ जाएगा।
और उसके बाद trident ना तो एस एम लिस्ट में रहेगा ना जी एस एम लिस्ट में, फिर काफ़ी तेज़ी से इसका शेयर प्राइस ऊपर जाएगा। और एक अच्छी बात यह है कि इसका आर एस आई संतावन के आसपास हो गया और नीचे जा रहा है। इसका आर एस आई काफ़ी ऊपर चला गया था लेकिन अब डाउन आ रहा है और मुझे उम्मीद है कि आर एस आई चालीस पैंतालीस के आसपास आएगा, उसके बाद इसका शेयर प्राइस फिर से अप ट्रेंड में जाने लगेगा। इसके अलावा डिविडेंड की बात करते हैं। देखिए कंपनी ने अभी डिविडेंड देने की घोषणा नहीं की है क्योंकि कंपनी ने हाल ही में पिछले साल अक्टूबर नवंबर में डिविडेंड दिया है, इतनी जल्दी जल्दी कोई कंपनी डिविडेंड नहीं देती है। लेकिन उम्मीद है कि होली के बाद या फिर अप्रैल लास्ट तक कंपनी डिविडेंड देने की घोषणा कर सकती है। तो यह भी एक पॉजिटिव खबर है। और सबसे मेन बात यह है कि मार्केट भले ही डाउन जा रहा है लेकिन इस गिरते हुए मार्केट में भी प्रमोटर्स अपना होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग देखिए बहत्तर पॉइंट नाइन थ्री परसेंट, करीब करीब तिहत्तर परसेंट हो गया है और पब्लिक का भी बीस पॉइंट आठ सात परसेंट हिस्सेदारी है। लेकिन हम लोग जानते हैं किसी भी कंपनी में अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़्यादा है तो उससे अच्छा माना जाता है और trident शेयर में प्रमोटर्स की होल्डिंग अधिक है, तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव बात है। तो trident कंपनी बढ़िया है और जिस सेक्टर की यह कंपनी है उसमें भी कल मैंने आपको बताया था कि तीन सौ टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनी है उसमें trident का दूसरा स्थान है मार्केट कैप के लिहाज से। तो इसमें आपका पैसा डूबने का या बर्बाद होने का कोई चांस नहीं है। अगर आपके पास इस कंपनी का शेयर है तो बेशक होल्ड कीजिए, आने वाले समय में यह थ्री डिजिट में जाता हुआ दिखाई देगा। नहीं है तो ये मौका है, बाई कर लीजिए, अच्छा रहेगा। बाकी अगर मन में कोई सवाल है या आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो उस कमेंट करके जरूर पूछिए, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।